एक हेएं कि यह आगिया मारे पर आब एवर भीजिन अलोग है अब करा है आउस को अपने जिलेखन कर लिए चेक है और आप क्या करो इसी करना एक न Cry Cartelign तो वेरियंट ले लिया है प्लस के बटन पर क्लिक करके अच्छा वेरियंट ये गवे करने से पहले एक छी जाल कर ले हैं आप इसके अंदर ना डाल लेना थोड़ा सा हमने क्या करा एक रेक्टेंगल ओर बनाया चार अड़ करके और इसको नीचे की तरफ शेक नाल दिया और कहां पर हमारा फिगमा यह रहा इसकों अंदर मैंने कंटेंट डालती है इसका एक शैड़ो देने के लिए सा कलर ना मैं थोड़ा सा ना वो कर जाता हूं राक सा यह थोड़ा सा लक दिखाई दे हैं अजी तो एक सेक्षण हमारा इसा कुछ बन घया है यह चेक्षण की ना हमक्वा करते है इसको ना सिलेट करके एक copy कर लेते हैं तो पहले मैंने इसको select करा और control all k कर दिया तो ये component बन गया हमारा ये component बन चुका है इस सरीके से अब हम क्या करेगे इसी कोई न एक plus के button पर click करके इसे set कर लेगे जो पहला वाला section है न ये वाला section इसको हम क्या करेगे इसको select करके इसके variant ये पहला वाला default variant है इस पर आप click करना और इसकी जो rectangle है न पीछे वाला इसकी height को अठा देना इसको ऐसे चेक है चेक है इसके content है न इस content को आप यहाँ height कर देना ऐसे तो पहला section हमारा ये इस तरीके से रहेगा चेक है पहला section हमारा इस तरीके सरा यहाँ में एक plus का button भी देता हूँ तो यहाँ पे मैंने एक plus का button दे दिया control D से duplicate इसको मैंने ऐसे रख दिया इसको select करके यहाँ बिलकु सेंटर में रख लेते है तो यह plus का button हमारा यहाँ आ गया जैसा भी चाहिए आपको इसी default variant के अंदर रखना पर ठीक है ऐसे रख दिया हम जाए second अब इस पर click करने पर क्या होगा यहाँ पर minus का button आ जाएगा तो मैं एक काम करता हूँ इसी को इना copy कर लेता हूँ control C अब अब यह दूसरे variant में जाके और यहाँ पर मैंसे paste कर लेता हूँ control V इसे मैंने यहाँ पर paste कर जाएगा तो बिल्कुल अपनी जगाँ फिट हो गया यह ठेक है अब हम क्या करेगे इस वाले section को na select करेगे और select करने के बाद यहाँ पर मैं काम करता हूँ select कर लेता हूँ इसको और select करने के बाद हम यहाँ पर inspect में प्रोटोटाइपिंग में जाके और इसको click करके यह वाला open करा के देखते हैं on click पर होगा change to यह होगा change to होगा और second variant 2 हो जाएगा variant 2 मतलब frame frame कुछ नहीं बनाएगा यहाँ पर हमने smart animate करा और easy अकी जगा ठेक है ठेक है तो यह आगे हमारे पास ठेक है dissolve में क्या option आ रहे है यही रखते है smart animate देखते है एक्टिविटी का हो रही है इसके अंदर और इस पर जाने के बाद हमने क्या करा है इसको भी same उपर पुचा दिया on click change to smart animate ठेक है अब हम एक बार यह देखते है assets में जाएगे और इसको उठाके यहां रख लेते है ठेक है अब देखते हैं यह काम कर रहा है या नहीं कर रहा play के बटन पर click करके देखते है नहीं मैंने उस पर लगा दी कहा पूरे पर अच्छा अच्छा नहीं आपने वो icon के उपर लगाने है तो अभी क्लिक करने पर यह ऐसा आया क्लिक करने पर बंद हो गया अभी तो पूरे पर हो रहा है ऐसे पूरे पर भी होता है बहुत से लोग पूरे पर लगा रहते है तो यह दो को हमारा क्या हो रहा है इस तरह के से यह वर्क कर रहा है समझ माया तो इसे अक्रॉडियन बोलते है अगर मुझे सिर्फ इस पर लगा नवता तो हम क्या करते है अभी मैने पूरे पर लगा रखा था इसको मैं ढ़ा लेता हूँ टे के इसका भी ढ़ा था हूँ टे के इस वाले को सेलेट करते हैं गुरुप कर लेते इसको CTRL G से अब इस पर लिंक लगाते हैं ऐसे ठीक है, On Click Variant 2 ठीक है, ऐसी इस पर क्लिक करेगे इसको उठाके इस पर लिंक लगा दिया, On Click Variant 2 ठीक है, अब जड़ा चेक करते हम तो दो को पूरे पर नहीं हा रहा कई पर जाएं पे वी इस पर क्लिक करने पर बंद हो रहा है आया टासंज में आपको यह कोई कहता है कि आपको अर्फ क्यू का सेक्षन लगाना तो पीकी के स्थन टर्फ पिस्क इसको यूजर कर सकते गूगल भी यूज़ करता है यहां तक कि अगर यूज यह साच करो Google पर कोई कुश्चन Graphic Design इंस्टिट्ट इन नाइडा ठीक है तो Google ने कहीं दिया वह है वेर लगाते हैं वेर इस इंस्टिट्ट इंस्टिट्ट और ग्राफिक और गूगल थे और आपको प्लस का साइंड माइनस का साइंड और या फिर ढाउन अपकी दिखाना है तो वह अपने ऐपर दिखा सकते हैं तो वायानो आप और दिखा सकते हैं ना उतिन यात है जो मैं एक था. तो उसे भी येजह. आगे समुझ में आपको ये चीए ढिए। है तो हम सुरीकिसे कउरण लगा सकते है। कि यह कल बता है मैंने चाथ को चार बिल कम्प्लीट कर गया एक सेट इस वह रहाता है सुगा क्या कि यह क्लाइंट ऐसे होते हैं और जब क्लाइंट यह होते हैं तो हम अपने यू आई को भूल जाते हैं यह है क्लाइंट जब ऐसे होते हैं यू ऐ के सख्चन हो प्रम ने यू आई की थरी खोल जाते हैं अफ्य आपने साथ से प्रेंट क्या किसकी स्पेलिंग ट्रिपल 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 शेरिंग सएट सभी नहीं है है एक सेकंड है यह जी दिश्याद है चलो वह नहीं वह अपना बोलेगा तो करेगा ठीक है तो देखो इसके अंदर मैंने यहां पर व्यू पैकेज में गया तो देखो यहां पर यह रहा ठीक है तो आशे लाइक हम इस तरीके से क्या कर सकते है ऐसे दिखा सकते अपने नियुक नहीं आता वेबसाइट में अ और कि नहीं ऐसा कुछ नियुक्त से भी नहीं होती है अभी लाइक कोडिंग से तो कुछ फिनिशिंग नहीं आई देखो फिनिशिंग क्यों नहीं यहां पर स्पेस रहें कि हमेरे से यह मुझे कुछ समझ में नहीं क्या कर दो तो मैंने बस उठाकर बस कंटेंट डालता रहा है इ बस जैसा मर्जी है मुझे दिखा डिजाइन मैंने अपने साब से बना दिया विना देखे कुछ तो यह ऐसा है कि हमें कुछ नहीं पता कि कैसा डिजाइन बनाना है बस जैसा जैसा मुझे लगता रहा कि ऐसे बना दूं ऐसे बना दूं वह मैंने डिजाइन कर दिया इस तर तो यह चीज के लिए रोगई आपको समझ में आ गया तो हमारा यह सेक्षिन बन गया यहां पर ठीक है तो यह सेक्षिन कैसे बनाया मैंने अक्रोडियन इसे क्या बोलते हैं अक्रोडियन तो यह अक्रोडियन है हमारे पास ठीक है अगर ऐसे ही आपको टैप वाला सेक्षिन बनाना तो यह आप बना के दिखा सकते हो यहां से मैंने इसके को यहां पर ऐसे इस वाले को और इस वाले को राउंड कर दिये मैंने चेक है यहां पर नीचे मैंने क्या करा एक रेक्टेंगल ले लिया यह रेक्टेंगल ले लिया हुआ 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 है इप तो चलो यह आ गया हमारे पास इसके अंदर कलर देता हम कौन सा कलर चाहिए यह कलर देता हूं जैसे कि मैंने यहां लिख दिया हूं या इसमें लिख दिया मैंने मॉड्यूल वन के कंट्रोल बी से मैं नॉर्मल टेस्ट कर देता हूं इसको उठाकर यहां रख लेता हूं इसके बाद मैं इसकी कॉपी कर लेता हूं अच्छा तो पहले तो मैं क्या करूंगा अब इसको वह बना दूंगा कंपोनेंट कैसे बनाओंगा यहां से इसको और इसको सेलेट करूंगा डाल देजा कुछ है तो यहां पर मैंने कुछ गंटेंट डाल दिया हुहां हुहां हुआ हुहां टीक है हुए अ जुए हुए है अ अ अ तब ही तो लेट हो गया तब ही आँ लेट आया है न भी तो आया हुआ है कार यार पूजेट्स हा रखे हैं में पाफी सारे क्या करना तुम यहां के भी तो प्रैक्टिस ही करनी तुम है अच्छा मैं हम तो आगी थी साथ दूज्या तेखो सेलेट किया हमने यहाँ पे ठीक है इसको हमने क्या करा क्या कि मैं कि अपरे क्या करना हो मौन करने पर तो आप तुम आपको क्या करना है इस केश में आपने न एक सेक्शन पुरा हो गया मारा अच्छाई यह हमारा एसे हाँ ठीक है और है सेक्शन को न सिलेट करना है और क्नटोल all ke ka करके कंपोनेंट बना दिया अब मुझे कंटेंट इंच करना है तो हम क्या करेंगे इसी करना की रहा बना लेगे मतलब प्लस कर लेगे यहां पर क्लिक करके पहले वाले केस में मैंने क्या करा इसको बंद रखा तो इस वाले सेक्शन को मैंने क्या करा हाइट कर दिया तो हाइट कैसे करेगे यहां पर देखो कौन-कौनसी लेर है यह लेर है और यह लेर है है यह लेर है यह आ गया इसको भी हइट करना पड़ेगा इसके हमने अलग-अलग मॉडिल बनाने पड़े गे तो फरस्ट हो मॉडिल टू कर दिया यहां पर जिस पर क्लिक करेगा वही सेक्षन ओपन होके आज जाएगा आप चाहँ तो सिर्फ बटन बटन बना सकते हो यह जो बटन है ना बटन ले लो को दिलीट मार दो आप सिर्फ ना क्या करो इसको सेलेट करो इस वाले सेक्षन को तो आपने क्या करा एक बटन बनाया और आप बस यह एक अनेक्टिविटी बनाना कि बटन पर कोई क्लिक करे तो कंटेंट आजए कौन-कौन से content दिखाना है वो हम set कर लें कि तो देखो एक बटन यह रहा मेरा ठीक है control के कर दिया इसी की मैंने क्या करा यहां plus करा दो तीन चार तीन का करके दिखते हैं पहले वाले में मैंने की माड़िल बढ़ल ले मौड़िह ंबीक है एक और दूसरे वाले मौड़ियल टू कर दिया ऊचिती सथे तticमाय वाले के अंदर महले मौड़ियल ठी घ्जिक पर दिया तो तेन मौड़िल आगा हमारे पास अब इसको डिजाइन में set कर लेते हैं तो डिजाइन में हमने यहां पर ऐसे set कर दिया है अब मैं चाहता क्या हूं कि जब first पर कोई click करें तो first का content आ जाए second पर click कर तो second का content आ जाए तो हमें काम करेंगे हम एक rectangle बनाएगे इसके सामने यह रहा ठीक है इसका content डाल देगे तो मैंने कश कंटेंट डाल दिया यहां पर यह रहा है और इस पर मैंने कुछ पेस्ट कर दिया यह content पेस्ट हो गये यह पहले में मैं कर लेते हैं उत्व यह जब कर लिए टो यह भी क्या हjang गये पम्नट मैं गया शेक चेक है यह हमारा एक component तर今 से बन गया एक से हैं दोसरे में दूसरा content चाहिये मैं आ तो दूसरे में हया पर content कुछ कम कर देते यह content मैंने कुछ कम कर दिया तीसरे में से अलग शुर्षा कर दिया अब तीनों का अलग अलग आ चुकत है content अब हमें कॉल करानी है बस तो देखो हम क्या करेंगे तीन बटन बने वे तो यह पहले वाले पर क्लिक करके पहले वाले को कॉल करा देगे दूसरे वाले को क्लिक करके दूसरे वाले को शुरू में एक काम करेंगे हम इन तीनों को यह जितने भी है उनको एक कमबाइन कर लेते हैं तो य अलब करiyor कि अब woven to the default आंठाद दूसरे वाले पर component call क्राज़ा में तो दूसरे बढ़ेगा इस पर एक लिप कर देते हैं फ्रेम बनाए इसको फ्रेम काया है अगा समझ मैं आपको पर बाहर निकाल लेता है अब जड़ा करते हैं इस पर गए प्रोट्रो टाइपिंग पर गए क्लिक करके दूसरा वाला कॉल हो गया चेक है तो यह दूसरा वाला हम उपन करा देगे इस पर कोई क्लिक करेगा तो इसका तीसरा वाला यह जो है हमारा इसको मैं उठा के यहां रख रहता हूं ठीक है इस वाले को सेलेट करके हमने इस वाले को फिक करके हमने उठा के यहां रखती है तो यह तीसरा उलग वाल हो जाएगा तो मतलब आप अलग-अलग content भी ऐसे play करा सकते हैं तो मैं आपको यह ठीक है तो यह हमार accordion है यह कहां यूज़ कर सकते हो इसे बोलते हैं tab section option कि दीश करते हैं देह्कों यह कहां पर यूज़ हो सकता है यह हो呀 HR in another website में यह को यहां पर यूज़.' यह रहा है तो इस LT Running करने पर इसका content आ रहा है इस पर इसका content आ रहा है इस पर क्लिक करने पर लहनी करने पर 85 अलग है तो अगर आपको इस तरीकी का दिखाना है तो हां चैक है तो आप ये सेक्शन भी आप ऐसे लगा के दिखा सकते हो तो आपके डिजाइन है वह ताप डिजाइन कैसे भी कर रहो पर यह भी होई सेम काम कर रहा टाइप आला कि इसका क्लिक करने पर कंटेंट शोड़ है काफी पहले हैडर वाले सेक्शन आप लोग और अच्छी तरीके से वाले में कोई दिकत नहीं आती वह लगाने में तुमें क्या है यह सब गाने यह नहीं आता जुकर तो एक वेबसेट ले लेते हैं इसको पूरा स्टेडी कर लेते हैं कि उसमें क्या दिक्कत हमें आ सकती है हमारे पस केनवा है केनवा में जैसे को वीडियो होती है हाँ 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 हेलो उसकी वीडियो का सब्सक्राइब आपो के विचिए करता है फून अच्छा में बताता हूं इसका भी है है हलो हाँ ये इस फूला ठेक है अहाँ अहाँ उपे उपे कंटेंट उटके आजए अच्छ तो न उसके लिए न क्या करना पड़ेगा तुम्हें यहाँ पर प्रोटोटाइबिंग इंदर ऑप्शन है जैसे प्रोटोटाइबिंग में जाओ कि न तो एक ऑप्शन होता कि किसी से कॉल कराना और एक उताओ ओवरले ऊसके करना ओवरले यूज करना ओपन ऑवरले अब उसके लिए अपर आजयाका और फिर एक लिए तो बंदों के वापस चला जाएगा ठीक है नीचे close over लिखाएगा उसके पर click कर देगा तो हो जाएगा मतलब जब open करवा देगा तो नीचे ही उने पर और एक option आएगा कि आप कहीं भी screen पर चाहते हो कि click करने पर close हो जाएगा अगर उसे check कर देगा तो close हो जाएगा नहीं तो फिर हाँ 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 right right हाँ हाँ है सबसे पहले यह बटन बनाया मैंने चीक है इस बटन में मैंने लिख दिया यहां पर send now ठीक है और इसको मैं क्या करता हूँ color change कर लिए इसका इसका color देते हैं यहां पर प्रोटो टाइपिंग यह color डाल दिया इसे यहां रख लिया ऐसे इसको मैंने क्या कर आए ctrl alt k कर लिया component प्लस के बटन पर क्लिक किया यह दूसरा आ गया इस पर क्लिक करने के बाद इसका color हमने black color कर दिया यह black हो गया font color को मैंने white कर दिया white हो गया बन गया है हमारा box है यहां प्रोटो टाइपिंग में गए इसको उठा के हमने यहां रख दिया और on click के जगा वाइल hovering कर दिया बस हो गया अब आप यहां से assets में जाओ उठाओ इससे उठाके दलग दो अब जड़ा चेक करो ले करके देखते हैं असान था यह देखो आ रहा है अच्छा आप यह रहा हो ठीक है सोझवाया आप इसका size कम जादा कर सकते हूं कितना size कम ज्यादा करने है कि अ हाँ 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 केंटेंट हमें कुझा अधिस करना पूलेगा अ है है यह ना अ है अच्छा मेरा फॉन बद था पैठो भी आरहा है तो आप इस तरीके सेट कर सकते हो यहां पे अब क्या करा जब हूब जाने पर क्या हो गया कदर शेंज हो रहा है अटाने पर समझ में आगया यह चीच के लिए रहे हैं हाँ ठीक है अच्छा और क्या देखते प्रोटाइपिंग और कहां कहां होती है इसमें अच्छा डॉल यह लास्ट पॉइंट को होता है मतलब जो फाइनल आउट पूट दो गए तब यूज कर सकता है पहरे स्टार्टिंग में कोई कुछता यह सब्सक्राइब करना अच्छा तो डेली को कहना मैं साड़े तीन मुझे करना डेली होती है कि अ करने पर क्या हो रहा है अच्छा यह चेंज हो जाता है यह कोडिंग से करना परता है यह सब्सक्राइब करना परता है अच्छा और यह ऐसा इफेट से यह तो लगा दो गए यह है ऐसे ऐसे लगा दो गई है हाँ यह तो होगर है यह तो लग जाएगा हाँ हाँ राइड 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 देखो एक बार मैं बतायता हूं मैंने एक रेक्टेंगल लिया चेक है और इसके ऊपर मैंने क्या करा यहां पर इसको मैंने क्या करा इसमें एक इमेड डाल दें इमेचे ना इमेड डाल दें चलो तो image मैं यहाँ से right click करके plugins में जाके unsplash लेके और यहाँ पर मैंने कोई एक related photo ले ली यह photo डाल दी मैंने इसी की ना हम क्या करेंगे इसको select कर लेगे और इसके उपर ना एक बॉक्सर बना लेगे एक बॉक्स बना लेगे ऐसे इसका color हम ब्लैक कलर देगे और ऑपिसीटी डाउन कर देगे इस तरीके से शुरू में size जो है ना वो एक पिक्सल कर देगे इसका तो size हमारा इसका एक पिक्सल हो जाएगा ठीक है इसको मैं उठा के बिल्कुल center में रख लेता हूँ यह रहा ठीक है बिल्कुल आगया perfect हो गया अब आप क्या करोगे इसको ना component बना लेना तो इसको control alt के करके component बन जायागा यह अब यहां plus के बटन पर क्लिक कर देना चेक है अब आप क्या करोगे वो जो आपने एक rectangle बनाया ना यह यह Varian 2 में यह rectangle है यह जो rectangle बनाओ है इस rectangle की width बड़ा दो इसको मैंने बड़ा दिया ऐसे थे चेक है नीचे वाले को से उन जिक सा हो कुम सा यह बड़ियन टू का इसका rectangle को हमने क्या करा select किहा और यहांسे इसकी वित बड़ा दिया कि ऐसे मैं ऐसे एलाइन अंटर कर जाता है आप चाहओ तो ने का सेंटर पॉइंट भी सेट कर सकती यह यह जो सरकल यह आ रहे नहीं इससे ओजाता है इस यह पॉइंट आ रहे है इसे करें तो यहां से हमने क्या कर रहा है इसको बढ़ाया ऐसे रख लिया ठीक है इसको ठाके मैं पूरा इसके उपर और लैप कराये तो हो के सेट बस लिखावा था क्या सके उपर तो देखो यह हो गया हमारे पर एक सेक्शन यह हो गया बस आपने क्या करना है अपने पहला वाले वेरियंट को शिल्टाइपिंग करके आपने बस इसे keeping करना है उठाके रख देना है ऐसे ऑन क्लिकना करके वाइल होवेलिंग कर देना है अब हम यहां से शिइट में जाते हैं और इसको ठाकरता है अब गया करते हैं प्यार Ship इनिमेट लगा थे smart animate तो हमने जब यहाँ पे लगाया थे ना इस पर प्रोटोटाइपिंग की थी तहां लगाई थी प्रोटोटाइपिंग दिख रही है प्रोटाइपिंग अधिकतर ही है on scroll with this इसमें यह री तो वाइल होवरिंग पे स्मार्ट एनिमेट कर दिया तो देखो आगे समझे बहुत तो इस तरहे के से यह एफेट लग जायागा आप चाहते हो इस पर कोई क्लिक करें तो बड़ी होके में जाज़े पता कैसे होगी हाँ तो पता क्या करेंगा हम इसके उपर इसके उपर हम एक और वो प्रोटोटाइपिंग सेट करेंगे इस केस में हम क्या करेंगे इस इमेज को ना भार लियाएगे इस वाली इमेज को इस इमेज को मैं भार लिया आया इस फ्रेम कि इसको बढ़ी कर दी और right click करके इसको बना दिया frame selection चीक है इस पर click करेंगे इस फ्रेम बनाया control जीस हो जाएगा इस वाले को उठा के हमने इस frame से call करा दिया ठीक है, on click की जगह navigate to जगह open overlay कर दिया यहाँ पे मैं काम करता हूं,EEEम केलाने में रख लूँए, हमने के लिए यहाँ पे centered की जगह और custom लिख रहोगा, 開वगा, work 데र करने में रख दिया कहाँ पर दिखाना इसे set कर दिया, इस तरहीं के से और वेन क्लोजिंग आउटसेट तो मैंने से बंद करवा दिया वही सेम चीज़ कर लेता हूँ आउटसेट एनिमेट कि मूविन कर दो चलो चेक है अब देखते जरा कैसा आ रहा है फैट तो यह सब चीजहें छोटेटी चीजे यह लगाया करो बाकी इतना ज़्यदा जुश्य करो सुद आरे rsट यह षब मंद आओ क्या Ε cannabis कि कि हम ने वो लगा है ना मूव इन वाला चेक है तो आपको पर काफी सारे ऑप्शन है अब इसमें तो कोई अनिमेशन है नहीं तो मैंने फूल आप बस ऐसे ओवर लाप करा है अब किस इफेट से लगाना आपने वह आपके ओपर है ओव मूव इन लगाना है डिजॉल लगाना यह करते है तो अब कमा लोगना लगना फैर लोगने क्लिकन हो स मझद या करते हुआ इतना राकान को यह सब सब यह सब सब तो ट्राइपिंग अप करके देख लो एक डिजाइनिंग बना लो अब मैं नेस्ट क्लास में आपको थियोरीकल बताऊंगो सारा चेक है मतलब इंटर्वी में क्या कैशी जब पूछते हैं और फिगमा से रेटिट क्या क्या पूछ सकते हैं चेक है तो वो सारी चीजी थियोर हाँ क्या होगा से क्लास के बाद चीक है